Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Medical Medics. Today our topic of our discussion is beta oxidation energy yield. जब हमने beta oxidation की बात की थी तो हमने कहा था इसमें बेसिकली फोर स्टेप्स इन्वॉल्व थे, ऑक्सीडेशन, हाइड्रेशन, दोबारा से oxidation and then thiolytic cleavage. अब इसके अंदर से कुछ प्रोडक्ट्स निकल रहे होते हैं जो कि हमारे पास एनर्जी की प्रोडक्शन करवाएंगे। सबसे पहले हमने कहा था कि एफ ए डी एच टू की फॉर्मेशन होगी। अब ये F A D H two हमें पता है कि चला जाता है into the electron transport chain. Electron transport chain के अंदर F A D H two formation करवाता है टू ए टी पीस की। टू ए टी पीस की या हम इसको बोल सकते हैं one point five A T Ps की। वन पॉइंट फाइव ए टी पीस की फॉर्मेशन करवाता है। फिर ये वाला जो स्टेप था, जो सेकंड ऑक्सीडेशन थी, इसके अंदर एन ए डी एच की फॉर्मेशन हुई थी और ये N A D H move कर जाता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन की तरफ और यहाँ से हमारे पास फॉर्मेशन होती है थ्री ए टी पीस की या फिर two point five A T Ps की, टू पॉइंट फाइव ए टी पीस की। और आखिर पे हमने कहा कि एसिटाइल कोए की फॉर्मेशन होती है। अब ये एसिटाइल कोए हमें पता है कि टी सी ए में चला जाता है और टी एक टी सी ए से हमें पता है कि ट्वेल्व ए टी पीस की फॉर्मेशन हो रही होती है। एक एक टी सी ए से ट्वेल्व ए टी पी की फॉर्मेशन हो रही होती है। तो जब हमने टी सी ए साइकिल को डिस्कस किया था तो एक एसिटाइल कोए मूव किया था इनटू the T C A. अब यहाँ से हमारे पास थ्री एन ए डी एच निकले थे। थ्री एन ए डी एच का क्या मतलब है? Three A T P, three A T P and then three A T P जो कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन से मिलेंगे। तो ये हो गया हमारे पास नाइन ए टी पीज। एक एफ ए डी एच टू है, नाइन प्लस टू यानी एफ ए डी एच टू से हमें पता है कि दो ए टी पीज मिलते हैं, तो नाइन प्लस टू हो गए इलेवन और एक डायरेक्ट ए टी पी बन रहा था सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन से, तो कितने हो गए ट्वेल्व ए टी पीज। तो एक एसिटाइल कोए से ट्वेल्व ए टी पीज की फॉर्मेशन होती है क्रेब्स साइकिल के अंदर या टी सी ए के अंदर। अब हम बात कर लेते हैं कि हमारे पास सिक्सटीन कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड है जिसको हम बोलते हैं पाल्मिटिक एसिड। ये एक सैचुरेटेड फैटी एसिड होता है। अब जब पहले ही पहला साइकिल होगा, यानी पहले साइकिल के अंदर ये चार स्टेप्स होंगे, तो हमारे पास क्या क्या बनेगा, यानी ये सिक्सटीन कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड है पाल्मिटिक एसिड। यहाँ से हमारे पास ये चारों स्टेप्स होंगे, एक F A D H two की फॉर्मेशन होगी, एक एन ए डी एच की फॉर्मेशन होगी और एक एसिटाइल कोए की फॉर्मेशन होगी। तो फर्स्ट स्टेप के अंदर यहाँ से निकलेगा हमारे पास F A D H, F A D H two, उसके अलावा निकलेंगे हमारे पास N A D H, N A D H. फिर जब ये आखिर पे जब इसका रिएक्शन हो जाएगा तो यहाँ पे क्या बनेगा, लास्ट स्टेप के अंदर एसिटाइल कोए। तो ये हमारे पास फर्स्ट एसिटाइल कोए की फॉर्मेशन हो गई है। यहाँ से क्या बन गया हमारे पास एसिटाइल कोए जो कि मूव कर जाएगा टूवर्ड्स the T C A, ये मूव कर गया टूवर्ड्स द टी सी ए। अब ये नेक्स्ट स्टेप है, नेक्स्ट साइकिल है। अब नेक्स्ट साइकिल के अंदर भी यहाँ से कि एफ ए डी एच टू की फॉर्मेशन हो रही है, एफ ए डी एच टू बन रहा है, उसके अलावा एन ए डी एच बन रहा है, फिर यहाँ से हमारे पास रह गए पहले सिक्सटीन कार्बन थे, सिक्सटीन में से एसिटाइल कोए के दो कार्बन निकले तो फोर्टीन रह गए। फिर फोर्टीन में से दो कार्बन निकले एसिटाइल कोए के, वो भी टी सी ए की तरफ मूव कर गए। फिर ट्वेल्व में से दो निकले तो हमारे पास टेन कार्बन रह गए। अब टेन कार्बन निकलने से पहले भी हमारे पास यहाँ पे फॉर्मेशन होगी एफ ए डी एच टू की, उसके अलावा एन ए डी एच की, एन ए डी एच की। फिर ये हमारे पास रह गए कितने कार्बन, एट कार्बन इसके बाद रह जाएंगे, ये मूव कर जाएंगे टुवर्ड द टी सी ए। इस स्टेप में भी हमारे पास एफ ए डी एच की फॉर्मेशन होगी, F A D H two and N A D H. फिर ये दोबारा हमारे पास एसिटाइल कोए बन जाएगा और ये मूव कर देगा टुवर्ड द टी सी ए। अभी आपने परेशान नहीं होना, हम इसका शॉर्टकट भी देखेंगे। F A D H two, यहाँ से निकलेंगे एन ए डी एच, जो कि दूसरा ऑक्सीडेशन स्टेप से निकलेंगे, क्योंकि दो दफ़ा ऑक्सीडेशन हो रही होती है ना। तो ये हो गया एसिटाइल कोए। अब हमारे पास सिक्स कार्बन है, सिक्स कार्बन जब दोबारा एक्ट करेंगे, दोबारा beta oxidation से गुजरेंगे तो एक F A D H four बन जाएगा, उसके अलावा एन ए डी एच बन जाएगा, और यहाँ से हमारे पास ये टी सी ए की तरफ मूव कर जाएगा, टी सी ए। अब हमारे पास रह गए चार कार्बन। अब ये जो चार कार्बन्स हैं ये जब कन्वर्ट होंगे तो एफ ए डी एच टू की फॉर्मेशन होगी, एफ ए डी एच टू, उसके साथ एन ए डी एच की फॉर्मेशन हुई, एन ए डी एच की फॉर्मेशन हुई। अब यहाँ से हमारे पास दो एसिटाइल कोए बन गए। अब ये दोनों भी मूव करेंगे toward the T C A, T C A. अब हम देखते हैं कि हमारे पास कितने एफ ए डी एच टू और कितने एन ए डी एच की फॉर्मेशन हुई है। फर्स्ट स्टेप में निकला था, फिर ये इसी तरह से हमारे पास ये साइकिल से ये निकलता गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी total seven F A D H two की फॉर्मेशन हुई है। Total seven F A D H two की फॉर्मेशन हुई है और सेवन ही हमारे पास एन ए डी एच की फॉर्मेशन हुई है। Seven F A D H two and seven F A D H two की फॉर्मेशन हुई है। उसके अलावा जो एसिटाइल कोए हैं वो कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, total eight F A D H two हैं। तो इसका क्या मतलब है कि टी सी ए भी कितनी होंगी, एट होंगी, एट टी सी ए रन करेंगी। ये कितनी होंगी, सिक्स सेवन एंड एट। अब एट टी सी ए का क्या मतलब है, एक टी सी ए से हमारे पास होती हैं twelve A T Ps, twelve A T Ps, यहाँ पे भी ट्वेल्व होंगे, यहाँ पे भी ट्वेल्व, यहाँ पे भी ट्वेल्व, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, इसी तरह यहाँ पे और यहाँ पे भी ट्वेल्व होंगे। अब ट्वेल्व को हम मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स के साथ, सॉरी एट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि eight acetyl CoA eight T C A के साइकिल के अंदर मूव करेंगे। तो एट ट्वेल्व को हम मल्टीप्लाई करेंगे एट के साथ, तो हमारे पास आ जाएंगे नाइन्टी सिक्स ए टी पीज़। तो नाइन्टी सिक्स ए टी पीज़ जो होंगे वो हमारे पास आ जाएंगे through T C A. T C A के थ्रू आ गए हमारे पास नाइन्टी सिक्स ए टी पीज़। अब एक एन ए डी एच से किस आ, हमारे पास three N A D H, three A T Ps की फॉर्मेशन होती है, तो सेवन एन ए डी एच से कितने ए टी पीज़ बनेंगे हमारे पास ट्वेंटी वन। एक एफ ए डी एच टू से टू ए टी पीज़ की फॉर्मेशन होती है, तो सेवन से हमारे पास कितने बनेंगे फोर्टीन ए टी पीज़। इन तीनों को प्लस कर देते हैं तो नेट ए टी पीज़ की बात कर लेते हैं। नेट ए टी पीज़ की जब हम बात करते हैं तो fourteen plus twenty one plus ninety six, ये हमारे पास हो जाएंगे one thirty one A T Ps. One thirty one A T Ps हो गए। अब इन ए टी पीज़ से हम टू ए टी पीज़ माइनस कर देंगे, क्योंकि जब हमने फैटी एसिड फैटी एसिड की एक्टिवेशन करवाई थी तब हमने ए टी पीज़ को यूज़ किया था, तो दो ए टी पीज़ वहाँ पर यूज़ हुए थे। ये हमारे पास आ जाएंगे टोटल वन ट्वेंटी नाइन ATPs। ये वन ट्वेंटी नाइन ATPs होते हैं हमारे पाल्मिटिक एसिड के केस में। पाल्मिटिक एसिड के केस में वन ट्वेंटी नाइन ATPs होते हैं। अब इसका शॉर्टकट क्या है? अब हम सारे कार्बन तो बार बार लिख के याद नहीं कर सकते ना, तो इसका शॉर्टकट ये है कि जितने नंबर ऑफ कार्बन्स होंगे, जितने कार्बन होंगे, जैसे हमारे पास थे सिक्सटीन कार्बन, उसको हम डिवाइड करेंगे टू से, फिर उसको माइनस कर देंगे वन से, तो सिक्सटीन डिवाइडेड बाई टू कितने हो गए एट, और एट माइनस वन कितने हो गए सेवन। तो इसका क्या मतलब है कि सेवन सात बार beta oxidation होगी। सात बार beta oxidation का क्या मतलब है कि seven F A D H formation होगी, सेवन एन ए डी एच की फॉर्मेशन होगी, और आखिरी साइकिल में दो एसिटाइल कोए बनते हैं तो आठ हमारे पास एसिटाइल कोए बनेंगे। तो इस तरह से हम इसको याद रख सकते हैं कि जितने नंबर ऑफ कार्बन एटम्स होंगे उसको टू से डिवाइड करके माइनस वन कर देंगे तो सेवन साइकिल रन होगी, और सेवन हमारे पास N A D H, seven F A D H two की फॉर्मेशन होगी, और एक इससे ज़्यादा नंबर वाला एसिटाइल कोए की फॉर्मेशन होगी। लेकिन अगर हम अपने रेफरेंस को चेंज कर लें कि हम एक एफ ए डी एच को कंसीडर करें 1.5 ए टी पीस के बराबर और एक एन ए डी एच को कंसीडर करें एज 2.5 ए टी पीस के बराबर, तो इस तरह से हमारे आंसर कुछ डिफरेंट आएंगे। कैसे डिफरेंट आएंगे कि सेवन ए टी पीज़ अगर हम वन एफ ए डी एच की फॉर्मेशन करवाती है one one point five A T Ps की फॉर्मेशन, तो सेवन एफ ए डी एच कितने ए टी पीज़ की फॉर्मेशन करवाएंगे? तो इस केस में हमारे पास आंसर आएगा ten point five A T Ps, ten point five A T Ps की फॉर्मेशन करवाएंगे। और अगर एक N A D H two point five A T Ps की फॉर्मेशन करवा रहा है तो seven N A D H formation करवाएंगे seventeen point seventeen point five A T Ps की।
सेवनटीन पॉइंट फाइव ATPs की। और इसी तरह अगर हम टीसीए के अंदर मूव कर जाएं, उधर भी हमारे पास एनएडीएच वगैरह की फॉर्मेशन हो रही होती है। तो इस तरह अगर हम 1.5 और 2.5 को रेफरेंस ले तो इस तरह से टीसीए के केस में हमारे पास 80 ATPs की फॉर्मेशन होगी, 80 ATPs की फॉर्मेशन होगी। अब हम इन तीनों को प्लस करें तो आंसर हमारे पास आएगा वन ज़ीरो वन ज़ीरो एट आएगा। 108 में से दो हम माइनस कर देंगे जो कि हमने इधर भी किए थे, तो फाइनल आंसर आ जाएगा 106। तो 106 ATPs आते हैं अगर हम एक FADH2 को, अ, 1.5 ATPs के बराबर और एक NADH को, अ, 2.5 ATPs के बराबर कंसीडर करेंगे। तो ये था टॉपिक हमारा beta oxidation की energy yield. If you like this video then kindly share it with your friends and subscribe to my channel.